ये करवा दिया सिक्स, ओके। सेवन नहीं कराया तो देखो फटाफट से होते जा रहे क्वेश्चन, और क्या कर सकते हैं। और ये तो मैं कर रहा हूं, आपको भी प्रैक्टिस करोगे तो समझ में आएगा अच्छे से, क्योंकि मैं तो बताता जाऊंगा। चलिए सेवन, इसमें देखिए तीनों पूछा है। एक यहाँ पे वर्ड आ रहा है युगांडा। हाँ जी देखिए पीछे से जो बच्चे बैठे हैं अभी थोड़ा सा वो सिर्फ कॉन्सेप्ट पे फॉलो करिए, क्योंकि याद करिए जब पेपर दे रहे थे ना ऑफलाइन तो आपने कुछ मन ही मन सोचा था, और जब एग्जाम दे रहे थे ऑफलाइन काफी टाइम ऑनलाइन के बाद दिया तो कुछ ना कुछ सोचा था कि इस बार तो ढंग से पढ़ाई करेंगे। चलिए कितने बच्चे ऐसे हैं जो एग्जाम इस बार फर्स्ट टाइम ऑफलाइन दिया था। ऑफलाइन देने के बाद जरूरी नहीं है कि हर बार सारे एग्जाम ठीक हो, कुछ बच्चों के ठीक भी गए, कुछ बच्चों के कुछ एग्जाम सही भी नहीं गए। तो उस टाइम पे हम खुद प्रॉमिस करते हैं खुद से कि अगले एग्जाम में स्टार्टिंग से पढ़ेंगे और एक एक वर्ड पढ़ेंगे, लेकिन वो प्रॉमिस समय के साथ एक हफ्ते में खत्म हो जाता है। एक हफ्ते भी नहीं चलने देते मेरे को तो लगता है, एक हफ्ते से पहले ही वो खत्म, फिर से दोबारा वही दोबारा जो सिनेरियो था चलने लगता है। अभी सेकंड फेज एग्जाम आया, मेरे पास काफी बच्चे थे सेमेस्टर फोर के, क्योंकि आप लोगों का तो सेकंड फेज का कोई था ही नहीं कि सेकंड फेज देना है जो, लेकिन सेमेस्टर फोर पे थे ना, सेकंड फेज पे थे। एग्जाम अगर कल है, एग्जाम कल है, आज बच्चा मेरे से बोल रहा है सर कॉर्पोरेट अकाउंट में कुछ ऐसा करा दो कि मैं पास हो जाऊं, और ऑनर्स वाले बच्चे जान सकते हैं कॉर्पोरेट अकाउंट क्या है, तो आज करा दो कि मैं पास हो जाऊं। काफी बच्चे थे, कुछ बच्चों ने, जो बच्चे पहले से मेरे से पढ़ रहे थे ऑनलाइन में, उन्होंने बोला सर हमने तो ऑप्ट कर लिया, सेकंड फेज देंगे अच्छे से तैयारी करके। सेकंड फेज भी अगस्त में आया, जून के बाद फिर अगस्त में जब आप लोगों का पेपर हुआ था तो वो सेकंड फेज के साथ हो रहा था, तो सेकंड फेज आया तब भी उनकी सिचुएशन वही थी।
अल्टीमेटली पॉइंट अगर देखा जाए ना तो हम जो पढ़ते हैं ना एग्जाम में, जो कॉलेज का ट्रेंड सेट किया गया है, हम एग्जाम में सिर्फ जब पढ़ाई स्टार्ट करते हैं ना कॉलेज की, एक महीने पहले ही करते हैं, और उस एक महीने के पहले जो एग्जाम का स्टडी स्टार्ट करते हैं उसमें हम कई बार कसम खा लेते हैं कि अगली बार ये गलती नहीं करेंगे। तो उस चीज को देखो, अभी आपके पास कौन सा मंथ है, देखो नवंबर स्टार्टिंग में एग्जाम स्टार्ट हो जाएँगे, ध्यान रखना। आ, नवंबर एंड में, नवंबर में कुछ एग्जाम तो नवंबर से स्टार्ट हो जाएँगे आप लोगों के, चलो दिसंबर में गए, लेकिन क्या एक महीने एक्स्ट्रा मिलने से आप ज्यादा पढ़ लोगे? नहीं पढ़ोगे आप। तो इसलिए अभी से अगर पढ़ के चलोगे ना कंटिन्यूसली, आपके पास चाहे कोई भी सब्जेक्ट है, इकोनॉमिक्स हो चाहे अदर सब्जेक्ट हो, लॉ हो, कंपनी एंड कंपनसेशन लॉ भी है मेरे ख्याल कुछ बच्चों के पास, तो जो भी सब्जेक्ट है भाई स्टार्टिंग से लो, बुक्स लो, टेन ईयर लो और खुद के नोट्स बनाओ, दूसरे पे डिपेंड मत रहो। जो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट जैसे income tax है, हाँ वो पढ़ रहे हो साथ के साथ हो रहा है, लेकिन इसके अंदर भी वो गलती मत करना। मैंने पहले बहुत सारी चीजें बताई आपको, पर्सन भी बताया, सेक्शन भी बताया, टैक्स कैलकुलेशन भी बताया। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएँगे ना, वैसे वैसे पीछे की चीजें भूलते जाते हैं। ये आपके साथ नहीं, दुनिया के हर इंसान के साथ होता है। लेकिन कुछ इंसान उसको याद रख के आगे निकल जाता है, और याद रखने का एक ही तरीका है, वो रिवीजन करता है। बस वही फर्स्ट आता है क्लास में जो रिवीजन करता है। पढ़ते सब है, चाहे जो फर्स्ट आ रहा हो चाहे टॉपर हो, पढ़ता वो भी है, पढ़ते आप भी हो, फर्क इतना है वो रिवीजन करता है बस। तो ये चीज मान के चलो कि पिछला ना आप जब भी पेज है ना, आप फटाफट से रिवीजन कर लिया करो उसको आने से पहले, एटलीस्ट क्लास में प्रेजेंट होने से पहले रिवीजन कर लिया करो ताकि कुछ अच्छा हो, ठीक है। तो ध्यान रखो, क्योंकि भाई पेपर इस बार का कॉर्पोरेट अकाउंट का तो हर किसी का पेपर मैं भी जानता हूँ और बच्चे भी जानते हैं, अनएक्सपेक्टेड था, क्या देना था नहीं देना था, क्या सेटअप किया, ना टेन ईयर से पेपर आया ना कहीं से पेपर आया। लेकिन टैक्स का तो आपका चलिए, और ये एक बच्चे के साथ नहीं था, कॉर्पोरेट हर बच्चे के साथ था। वो बोल रहे थे कि भाई पेपर आउट ऑफ क्या दिया, क्योंकि पहले उन्होंने नहीं, सिलेबस आउट ऑफ नहीं कह सकते, पहले से उन्होंने पेपर का पैटर्न नहीं बताया था आपको कि हम एमसीक्यू पूछेंगे, हम फाइनल अकाउंट में से पूरे वाले क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, हम सिर्फ शॉर्ट क्वेश्चन पूछेंगे। पहले से अगर बता देते कुछ फॉर्मेट वगैरह तो बच्चा वैसे प्रिपेयर करके जाता। फाइनल अकाउंट में बच्चा क्या कर रहा है, पूरे पूरे क्वेश्चन कर रहा है, लेकिन एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन दे दिए। तो उस तरीके से चलो अब एनीवेज क्वेश्चन पे आ जाते हैं। सर तीनों के लिए इनकम डिटरमाइन करना है, तीनों के लिए। चलिए, कहता है salary income receive in India, बात ही खत्म हो गई। इनकम रिसीव इन इंडिया, बात ही खत्म हो गई। जैसे इसने बोला रिसीव इन इंडिया में आगे बढ़ा ही नहीं, तीनों पे टैक्सेबल हो जाएगा ये, क्योंकि रिसीव होगा तो वो इंडियन इनकम में ही काउंट कर लेंगे उसे। आगे income from profession in India but receive Germany. Sir India की जमीन से पैसे कमा रहे हो, पहले वाले में क्या था, इंडियन कंपनी जर्मनी के अंदर था, इसलिए सिर्फ वहाँ पे था, ठीक है ना। यहाँ पे इंडिया के अंदर ही है। प्रॉपर्टी इनकम इन युगांडा, ये कहाँ है भाई? चलो कुछ नहीं पता चल रहा तो इतना तो पता चल रहा है ना कि भारत का नहीं है, ठीक है ना। एक प्रॉपर्टी है, उससे हमें टोटल जो इनकम जनरेट हुआ था ना वो पाँच लाख, पाँच में से टू फोर्टी रेमिटेड टू इंडिया। हुआ ऐसा कि पाँच में से टू फोर्टी टोटल इनकम था सर पाँच लाख का, पाँच लाख में से टू फोर्टी हमारा इंडिया में रेमिटेड हो गया। तो सर रेमिटेड का मतलब तो सिर्फ आर ओ आर पे टैक्सेबल है, बाकी का जो टू सिक्सटी बच गया ना, मान लो रिसीव देयर, मतलब वहीं रिसीव हो गया, तो सर ये वाला इनकम तो फॉरेन इनकम बन गया। तो अब देखो ये वाला इनकम भी आर ओ आर पे सिर्फ लगेगा, और ये वाला इनकम वैसे फॉरेन इनकम बन गया। फॉरेन इनकम किस पे लगता है? सिर्फ आर ओ आर पे। तो आप ध्यान से देखो कि ये टैक्सेबल जो पूरे पाँच लाख है ना, सिर्फ इसके लिए होना है, इन दोनों के लिए नहीं होना। किसी को दिक्कत है क्या? आप इसको देखो, पाँच लाख था, रेमिटेंस था, रेमिटेंस में मैंने बताया था आपको, पॉइंट लिखा था आपने किसके लिए टैक्सेबल होता है, सिर्फ आर ओ आर। तो चलिए रेमिटेंस के अकॉर्डिंग इसको आर ओ आर में डाल दिया। लेकिन दूसरा इनकम रिसीव ही देयर हो रहा है, तो हम क्या मान रहे हैं इसको सर? हम इसको मान के चल रहे हैं फॉरेन इनकम, और फॉरेन इनकम किसी के लिए टैक्सेबल हो चाहे ना हो, लेकिन आर ओ आर के लिए तो तय है। तो आर ओ आर में दोनों को ऐड करके लिख दीजिए या अलग अलग करके लिख दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये था हमारा third point, C point, profit and business in Bangalore. Bangalore कहाँ है भाई? इंडिया में ही है, तो तीनों में। अब जैसे अगर मान लो यहाँ पे है नहीं, अगर लिखता profit from business Nagaland, India में, कुछ ऐसे कंट्री मतलब स्टेट्स जो कि हम जानते नहीं, जैसे अंडमान निकोबार, निकोबार, बहुत सारे ऐसे पार्ट्स हैं जो कि हमारा इंडिया का पार्ट है, तो ध्यान रखना कुछ चीजों को जो कि इंडिया नहीं है, लगता है कई बार इंडिया का पार्ट ही नहीं है वो। Agriculture in income in Portland, sorry Poland, Poland से इनकम रिसीव हुआ। तो सर एक तो दिक्कत यहाँ पे ये है सर, एग्रीकल्चर इनकम जो है पोलैंड से है, अब रिसीव कहाँ हुआ क्वेश्चन नहीं बोल रहा, तो आपको यहाँ पे नोट देना पड़ेगा, we assume that income there, वहीं रिसीव हुआ है। अगर इनकम पोलैंड से कमाया और रिसीव भी यहीं पे हो गया तो सर फॉरेन इनकम बन गया, और फॉरेन इनकम में किसके पे टैक्सेबल होता है सिर्फ, तो आर ओ आर पे एक लाख साठ हजार, इस पे नहीं होगा। Profit from business carried on in Nepal में है बिजनेस बट कंट्रोल इंडिया। आपको पता है business setup outside India but control from India point था, तो दो पे टैक्सेबल हो जाता है। तो दो लाख बीस हजार टोटलिंग का काम सर आप बाद में कर लीजिएगा, अपना जो भी रहता है टोटलिंग, बस टोटलिंग करना है आपको, ये बताना है। क्लियर सर? थर्ड पॉइंट में काफी बच्चों को आ सकता है डाउट, मैं दोबारा लेके चलता हूं थर्ड पॉइंट। चलिए पॉइंट नंबर थर्ड ध्यान से देखिए सर, हमारा जो पॉइंट नंबर थर्ड है प्रॉपर्टी युगांडा, युगांडा इंडिया का पार्ट नहीं है, तो एक हमारी इनकम जनरेट हुई और इनकम हमारा युगांडा से जनरेट हुआ जो इंडिया का पार्ट नहीं है, पांच लाख। अब सर अगर ये इनकम युगांडा से जनरेट हुआ और वहीं रिसीव हो रहा है, कुछ भी क्या क्या कहता है वो देख लेते हैं। कहता है सर इसमें से कुछ इनकम तो इंडिया में लाया गया है, कुछ इनकम लाया गया, कैसे पता चला? रेमिटेंस वर्ड है, तो इसमें से 240 इंडिया में लाया गया जिसको नाम दिया हमने रेमिटेंस। 240 इंडिया में लाया गया जिसको नाम दिया रेमिटेंस। तो सर बाकी का हिस्सा नहीं लाया गया, अजम्पशन है। 260 कहाँ है? ये युगांडा में ही उसने छोड़ दिया, इस पैसे को छोड़ दिया मतलब वहीं पे रिसीव और वहीं पे है। तो एक तरीके से ये वाला इनकम 260 के बारे में सोचो, कमाया गया युगांडा में है, युगांडा में, तो ये कौन सा इनकम बन गया? और फॉरेन इनकम से सिर्फ टैक्सेबल। और रेमिटेंस जब भी होगा तो मैंने पॉइंट में लिखवाया है सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल, तो या तो अलग-अलग पॉइंट बना के लिखिए, दोनों को जोड़ लीजिए। क्लियर है किसी को डाउट? अच्छा बच्चे कह रहे हैं अफ्रीका में है युगांडा, ठीक है। बताइए सी मैंने दोबारा बता दिया, डाउट किसी को? ठीक है। 240 क्यों नहीं आएगा एनओआर में? एनओआर में नहीं ना, मैंने सिर्फ बोला रेमिटेंस एक के लिए टैक्सेबल होगा। इसका टोटल कर लीजिएगा, 220, 260। चलिए और क्वेश्चन देखते हैं।
अब कुछ लॉसेस वाले क्वेश्चन भी देखते हैं, कुछ अलग। कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर वो वाला क्यों नहीं हुआ रेमिटेंस वाला दूसरे में, तो देखो मैंने यहाँ कहीं तो लिखा था, कहाँ लिखा, कहाँ लिखा, कहाँ लिखा, थर्ड रेमिटेंस होगा तो सिर्फ इंडिया के लिए टैक्सेबल है, बाकी के लिए नहीं है। चलिए sir, interest receive government paid how to know, चलिए ये तो पहले ही हो गया था, यहाँ लॉस वाला भी है, अभी कहाँ से होगा सारा, किसके लिए निकालना है, ये कौन है, दो के लिए है ना भाई। दो पीडीएफ डाले थे, इसमें से ये दूसरा पीडीएफ है। क्वेश्चन देखो, कुछ बच्चे पूछेंगे सर ऑब्जेक्टिव क्या है, मेरा पढ़ाने का ऑब्जेक्टिव है कि आपको पूरा का पूरा डिटेल में बता देना, चाहे क्वेश्चन वेदर ऑनर्स में आए हो, प्रोग्राम में आए हो, मैं सारे क्वेश्चन करा दूंगा। आपको प्रैक्टिस करो तो आपके हाथ से जब एग्जाम में क्वेश्चन आए तो कोई क्वेश्चन ऐसा ना हो कि रुक जाए, मेरा ऑब्जेक्टिव ये रहेगा। कुछ बच्चों का कह रहे हैं कि सर हम, जैसे कई बार होता है ना, जैसे मैं ऑनर्स का है प्रोग्राम वाले क्वेश्चन अगर कराऊंगा तो बच्चे सोचते हैं बड़े हल्के क्वेश्चन है, मैं तो देखूंगा भी नहीं इसको। और ऑनर्स का करा रहा हूं तो प्रोग्राम वाले बोलते हैं इतना टफ थोड़ी आएगा, मैं क्यों देखूं इसको। तो दोनों तरफ से कुछ ना कुछ मतभेद एक तरीके से। मैं सारे के सारे क्वेश्चन कराऊंगा, आपको बस देखते जाना है, ठीक है, सीखने को ही मिलेगा। कहता है the following information compute gross total income Y the assessment year 20 और 21, सॉरी 21 22। मिस्टर वाई अगर नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो और नॉन रेजिडेंट, यानी अगर ये एनओआर हो और एनआर हो तो इसका इनकम आप बता दें क्या होगा, ये बोल रहा है क्वेश्चन। ठीक है सर, पेंशन मिला है इसे, अगर मैं पेंशन की बात करूं, pension service rendered in India, rendered का मतलब होता है इंडिया में ही इसने काम किया, बट रिसीव इंग्लैंड। तो सर पेंशन जो इंडिया में सर्विस दिया है तो किसी ना किसी कंपनी में इंडिया में काम कर रहा होगा, हो सकता है रेलवे में काम कर रहा हो, सर्विस इंडिया में दिया। अगर आप जॉब रेलवे, रेलवे में कर रहे हो, सर्विस कहाँ दे रहे हो, इंडिया में। अगर आप काम कर रहे हो किसी पार्लियामेंट के अंदर तो आप सर्विस कहाँ दे रहे हो, इंडिया में। ऐसे ही कह रहा है पेंशन तभी तो मिलेगा जब आप इंडिया में काम कर रहे हो। तो भाई ये पैसा जो है इंडियन गवर्नमेंट से ही आ रहा है, तो आपके लिए इस हिसाब से किस पे होना चाहिए, तीनों, अब हमें तो दो का निकालना है तो अभी दो का देखना है। रेम्यूनरेशन, रेम्यूनरेशन क्या होता है सर? सैलरी होता है। कंसल्टेंसी सर्विस इन कनाडा, हमने कनाडा में कंसल्टेंसी सर्विस दिया, लेकिन कहां से दिया ये भी देखो। But half of that receive in Mumbai. अच्छा, इसका मतलब हमारा दो लाख रुपए का इनकम है, इस दो लाख रुपए में से remuneration consultancy service in Canada, मैंने कनाडा में ही सर्विस दिया है, जिसमें एक लाख रुपए तो हम रिसीव कर चुके हैं इंडिया में, और बाकी का एक लाख रुपए कनाडा में ही मेरा पड़ा हुआ है। तो सर ये वाली जो इनकम है ये तो हो गई फॉरेन इनकम, इसके लिए तो सिर्फ आर ओ आर ही रिस्पॉन्सिबल है टैक्स देने के लिए, और ये वाली हो गई इंडियन इनकम, और इंडियन इनकम तीनों के लिए, तो हम तो दो के लिए निकाल रहे हैं तो आएगा ही आएगा, तो यहां भी क्या आएगा? क्लियर। चलिए, लॉस इनका textile business carried on in Bangladesh. Sir Bangladesh India से बाहर है, वहां पे था कंट्रोल फ्रॉम इंडिया, तो क्या था आपका? दो आता है, लेकिन हम सिर्फ दो के लिए निकाल रहे हैं। Business situated outside India but control from India, वो वाला पॉइंट लगेगा, दो के लिए होता था, लेकिन पहले वाला पॉइंट तो है ही नहीं आर ओ आर, तो सिर्फ और सिर्फ एन ओ आर के लिए लगेगा। और मजे की बात देखो, लॉस है, तो लॉस में क्या करेंगे सर? पचहत्तर हजार माइनस। कुछ बच्चे देख रहे होंगे हम एग्जाम में कैसे करेंगे, मैं तो देखो सामने जल्दी ताकि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन कर पाऊं। एग्जाम में यही सारी लाइनें आपने लिखने हैं एग्जाम के अंदर, और उसके बाद फिर इस तरीके से माइनस प्लस करना होगा, इस बात का ध्यान रखना। चलिए समझ में आया, एक इसके लिए नहीं होगा सर। फी और technical service payable by Z non resident, the tax payment related to business carried on India. तो कहने का मतलब है कोई technical fee non resident, non resident मतलब मान लेते हैं हम बिल गेट्स, जो बिल गेट्स है वो नॉन रेजिडेंट है, क्यों सर भारत आ ही नहीं रहा वो, तो नॉन रेजिडेंट है। तो fee technical service payable by Z, Z हमें इसका फीस देगा, मैंने कोई सर्विस दिया बिल गेट्स को तो वो मुझे फीस देगा, तो पेबल बाय जेड, तो जेड कौन है? नॉन रेजिडेंट है, ठीक है। The payment related to a business carried on in India, लेकिन वो बिजनेस कहाँ है? इंडिया में, मैं तो यहीं से बात कर रहा हूं उससे, तो इसका मतलब ये इनकम कौन सा हो गया? इंडियन इनकम ही हो गया। जैसे ही इंडियन इनकम हो जाता है तो किस पे टैक्सेबल लगता है? तीनों पे। हमारे पास दो है तो हम दोनों पे लगा देंगे इसको। सर टोटल कर लीजिए इसका अब आप। सेकंड पॉइंट फिर से अभी बताते हैं, नहीं ये दस लाख है, ध्यान रखना, एक लाख है, अच्छा मैंने गलत लिख दिया।
हाँ कर रहे हैं, कर रहे हैं। तीन लाख माइनस कर दिया ना, चार पच्चीस। चलिए सर थर्ड पॉइंट एक बार और कह रहे हैं कि बता दीजिए। थर्ड पॉइंट मैं फिर से बता देता हूं एक बार, क्योंकि मुझे लग ही रहा था थर्ड पॉइंट में दिक्कत होगा। सर थर्ड पॉइंट क्या कहता है? थर्ड कौन सा है हमारा? लॉस वाला। अरे मैंने इसको क्यों कर दिया, चलो इसे वापस ले आते हैं। लॉस वाले की बात कर रहे हैं, कहता है loss incurred in textile business. Textile business क्या होता है? कपड़ों का, कपड़ों का जो काम होता है उसे टेक्सटाइल बिजनेस भी कहते हैं, ठीक है ना। तो टेक्सटाइल बिजनेस से हमें लॉस हो गया, एक बिजनेस था जहां से मुझे नुकसान उठाना पड़ा। मैंने सबसे पहले ही आपको बताया कि सर जो आपको टैक्स देना है ना, वो देना है किस पे, अभी याद आया होगा मैंने यहाँ पे भी एक पीजीपीपी से लॉस बताया था। तो आपको टैक्सेबल जो लॉस होता है ना उसको माइनस करके टोटल इनकम पे देना होता है टैक्स। तो सेम यहाँ पे देखिए आपका देखा जाए तो एक टेक्सटाइल बिजनेस था जहां से हमें लॉस हुआ, ठीक है, और वो बिजनेस हमारा भारत के अंदर नहीं है, वो बांग्लादेश के अंदर है, तो सेटअप आउटसाइड इंडिया है वो, लेकिन हम कंट्रोल जो कर रहे हैं ना वो इंडिया से कर रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन में दो पे टैक्सेबल हो जाता है, तो आरओआर और एनओआर पे। तो आरओआर की तो बात ही नहीं है यहाँ पे क्योंकि पूछा ही नहीं गया, तो एनओआर पे सिर्फ मैंने इस पे टैक्सेबल करना था, लेकिन चूंकि लॉस है तो हम क्या कर देंगे उसको माइनस, ताकि टोटल इनकम एक्यूरेट निकल पाए। क्योंकि आप प्रॉफिट पे अगर सरकार को टैक्स दे सकते हो तो लॉस करके अगर आपका नुकसान हुआ है तो इनकम में से माइनस करके अपने टैक्स को बचा भी सकते हो। अब बोलता है कोई कि हम नहीं माइनस करना चाहते इस लॉस को, मत करिए, सरकार कभी मना भी नहीं करेगी, लेकिन लॉजिक यही है कि आप माइनस कर सकते हैं, ठीक है ना। Fourth point, second point, fourth point कौन सा है भाई? Technical fees. फोर्थ पॉइंट देखिए, ये इंडिया है, ठीक है। अगर मैं फोर्थ पॉइंट की बात करूं तो एक इंडिया की बात कर लेते हैं और आप इंडिया में बैठे हो, और एक यहां मान लेते हैं यूएसए है, आपने यूएसए में किसी जेड को सर्विस दिया तो फी कौन पे करेगा? यही तो पे करेगा। आप पैसे कहां से बैठ के कमा रहे हो? इंडिया से। तो भाई ये कौन सी इनकम होगी? इंडियन। तो इसलिए तीनों टैक्सेबल देगा क्योंकि ये इंडियन इनकम है सर, तो तीनों टैक्सेबल देगा, हमने दोनों में डाल दिया ये।
पॉइंट नंबर टू आपका रेम्यूनरेशन था, कंसल्टेंसी फी, तो इसके अंदर क्या बताया सर, दो लाख की टोटल इनकम जिसके अंदर आपने एक लाख रिसीव कर लिया, तो रिसीव करते ही सर इंडियन इनकम बन गया, सब सबको देना होगा। और एक लाख के बारे में क्वेश्चन साइलेंट है तो हम इसे एफआई का मतलब फॉरेन इनकम मान रहे हैं, तो फॉरेन इनकम सिर्फ और सिर्फ आरओआर देता है, इसलिए यहाँ पे एक लाख पे टैक्सेबल हो गया और दूसरे वाले पे टैक्सेबल, ये एक लाख दोनों पे टैक्सेबल होगा, क्योंकि इसका पता है एक्चुअल होता कैसे, अगर मेरा होता आरओआर, अगर मेरे पास सिनेरियो होता, मैं आपको दिखा देता हूं, अगर आपका होता कुछ ऐसा आरओआर, नीचे कर देते हैं थोड़ा, अगर कुछ ऐसा होता आरओआर, एनओआर और एनआर, तो पता है क्या होता है, जो एक लाख रुपए रिसीव किया है ना, यहां भी जाता है, यहां भी जाता है, यहां भी जाता है, तीनों पे। और जो एक लाख रुपए फॉरेन इनकम है ना, वो सिर्फ यहीं जाता और यहां यहां नहीं जाता। तो ये वाला तो एग्जामिनर ने हमसे पूछा ही नहीं है सर, इसको तो साइड कर दो, पूछा ये है तो इसलिए देखो एक एक लाख दोनों पे आया है सिर्फ, ठीक है।